हेलो गाइस, मैं हूं कमाल और आज का ड्रामा है, इस ड्रामे में भर भर के हैं ताने।
जलील करवा के रख दिया इन दोनों भाई बहनों ने हमें दुनिया के सामने।
क्या जरूरत थी इतने लोगों को बुलाने की?
इस ड्रामे में है इंस्टाग्राम की लीक चैट।
कैसी बात कर सकती हूँ?
ठीक हूँ। हमारी कोई पुरानी जान पहचान नहीं है और ना ही दोस्ती है।
जान पहचान भी हो जाएंगी, पहले दोस्ती की शुरुआत तो करें।
मैं लड़कों से दोस्ती करना पसंद नहीं करती।
इस ड्रामे में है इंग्लिश टू उर्दू ट्रांसलेशन।
क्या मतलब है तुम्हारा? What does she mean?
और वुमन रिटन बाय वुमन।
पता है फवाद कितने परेशान है जब से वो ऑफिस से आए।
तो तुम्हारा मतलब है कि आरिस को बिजनेस करने की अक्ल नहीं है?
आज आप सबके लिए खुशखबरी भी है।
अब कोई अच्छी खबर रह गई है हमारी जिंदगी में?
बोलूं तो खुशखबरी ये है कि हम अपने लक्ष्य 200 सब्सक्राइबर तक जल्दी ही पहुंचने वाले हैं। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया अगर आप किसी ज़माने में बॉलीवुड फिल्म के फैन रहे हैं तो इस ड्रामे की कहानी गेस करना कोई मुश्किल बात नहीं है।
तो करना।
इस ड्रामे के राइटर और डायरेक्टर ने कहानी लिखने में, एक्टर ढूंढने में और शूट करने में ज़रा भी कोशिश नहीं की है। बस पुरानी बॉलीवुड फिल्म्स देखी और कहानी बना दी और ड्रामा आपके सामने पेश कर दिया। अब आप हो रहे हैं कंफ्यूज, तो चलें कंफ्यूजन दूर करते हैं। ये है माज, ये है इसकी बहन मुकद्दस। दोनों छोटे शहर हैदराबाद से कराची आते हैं। वजह मरती हुई माँ की आखिरी ख्वाहिश। साउंड फैमिलियर ना? खैर, अब ये दोनों भाई बहन इस घर में रहने आते हैं जिसे 25 मरतबा बार बार हमें दिखाया जाता है ड्रोन शॉट्स के जरिए।
ये है तुम्हारे बड़े मामू और वो है तुम्हारे छोटे मामू। ये तुम्हारी बड़ी मुआनी फौजिया और ये तुम्हारी छोटी मुआनी नौरीन।
इंट्रोडक्शन के बाद होती है ताने बाजी।
आते ही रिश्ते जोड़ दिए आगा साहब ने।
लड़की नहीं देती है इसको भाव और ये कहता है
ऐसी लड़कियों के साथ फ्री नहीं होता मैं।
Meanwhile,
मुझे मुकद्दस से शादी करनी है।
इससे बनाया है ड्रामे का विलन और राइटर ने इसको बस एक ही लाइन दी है,
मुकद्दस से दूर रहो, दूर रहो उससे।
अब ये हैं इस ड्रामे के आगा जी। ऐसे तो राइटर्स ने इनको इस ड्रामे का बुजुर्ग बनाया है, जैसे कि एकता कपूर के हर ड्रामा में एक बुजुर्ग तो होता ही है। अब लेकिन इस आगा जी ने बुजुर्ग के बजाय दलाल का रोल प्ले किया है। अभी जिससे भी देखते हैं उससे बस शादी की बात कर लेते हैं।
मैं समझता हूँ कि ये मुकद्दस के लिए बड़ा मौजू रहेगा।
खैर, तो पूरे ऑफिस में एक ही काबिल पढ़ा लिखा नौजवान मिलता है, उसे करवाते हैं अपनी नवासी की शादी।
What the fuck is going on here?
और अब यहाँ पर हो गए राइटर कंफ्यूज, तो उन्होंने सोचा कि अब क्या करें, तो उन्होंने निकाले मोहब्बत के एंगल। एमन को हो जाती है माँ से मोहब्बत, इसको होती है एतराज़ से मोहब्बत।
और आरेज जो मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ।
तो मैं क्या करूँ?
एतराज़ को चाहिए मुकद्दस, मुकद्दस की हो रही है ऑफिस के एक ही काबिल पढ़े लिखे लड़के से शादी।
फिर लड़की की होती है शादी। अब यहाँ तक तो राइटर्स ले आए कहानी को, अब फिर सोचने बैठे कि अब क्या करें। तो उन्होंने सोचा कि लड़की को करवाते हैं किडनैप, और फिर लड़की आती है अपने घर वापस।
लेकिन एक सेकंड।
और मेकर्स को मिलता है अगले पाँच एपिसोड तक का कंटेंट। इस बीच राइटर्स को ख्याल आता है कि जो कहानी कॉपी की थी वो तो रह गई। फिर मास क्लियर करता है सीएसएस, और वो भी और यहाँ पर ये लोग होते हैं बैंकरप्ट।
थर्ड पोजीशन आई है मेरी।
किसकी वजह से अंकल?
ये सब कुछ आरिस का किया था।
और फिर ड्रामा खुद ही बढ़ता है आगे। और फिर कुछ अरसे बाद माँ सी एस एस क्लियर करने के बाद जी रहा है बिजनेसमैन की लाइफ। अब इस ड्रामे की राइटर हैं ये, और ये है एक औरत, और इन्होंने इस ड्रामे में इतनी मिसोजिनी भर दी जिसकी कोई हद ही नहीं है। लेकिन इस पर कोई बात नहीं करेगा क्योंकि ये है औरत, और औरत ने ही औरत को ऐसा लिखा है। अब आपको ये लग रहा है कि कहानी यहाँ पे होगी ख़त्म, लेकिन भाई साहब ये है pakistani drama. अब इसके अभी तक तो आए हैं ग्यारह एपिसोड, इसका मतलब ये है कि कहानी अभी इस ड्रामे की शुरू हुई है। अभी इस ड्रामे को पच्चीस तीस एपिसोड और आने, और आप सोच सकते हैं पच्चीस तीस एपिसोड में कितना कचरा ये लोग लेके आएंगे। तो मेरे नज़दीक इस ड्रामे का नाम Takkabur नहीं होना चाहिए था, इस ड्रामे का नाम होना चाहिए था उठते बैठते ताने। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक लाजमी कीजिएगा, और अभी तक अगर आपने Subscribe नहीं किया तो Subscribe लाजमी कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।